जय हिंद दोस्तों, आज के सेशन में हम लोग जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। दोस्तों जैसे कि हम लोग जानते हैं कि प्रत्येक दिन हम लोग 30 क्वेश्चंस के टारगेट को कवर करते हैं। आप लोगों का काम है इनको बढ़िया तरीका से समझना है और जितना भी राइट आंसर आप लोग का आता है कमेंट बॉक्स में उनको कमेंट करना है और लास्ट में 30 क्वेश्चंस में कितना सही हुआ है स्कोर भी आप लोग को बताना है। तो देखिए पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि स्पंज के सिरे पर स्थित बड़ा छिद्र कहलाता है। तो स्पंज के सिरे पर स्थित बड़ा छिद्र क्या कहलाता है? आस्ट्रिया, ट्रेकिया, रेडुला या फिर स्कुलम। ठीक है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। देखिए इस क्वेश्चन को जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी स्कुलम इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, जो कि स्पंज के सिरे पर स्थित जो बड़ा छिद्र होता है इनको कहा जाता है स्कुलम। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि मधुमक्खियों का पालन कहलाता है। मधुमक्खियों का पालना क्या कहलाता है? सेरीकल्चर, पिसीकल्चर, हार्टिकल्चर या फिर एपीकल्चर। देखिए तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ये है एपीकल्चर। ठीक है, मधुमक्खियों के पालन को कहा जाता है एपीकल्चर। देखिए सेरीकल्चर कहा जाता है सिल्क वर्म, सिल्क का जो कीड़ा होता है इनके पालन को कहा जाता है सेरीकल्चर, जिससे कि कॉटन क्लॉथ बनता है। पिसीकल्चर जो कि मछली के पालन को कहा जाता है। आप लोग कमेंट कीजिएगा हॉर्टिकल्चर किन के पालन को कहेंगे। क्लियर है? चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिए कि श्वसन की क्रिया संपन्न होती है। श्वसन की क्रिया किस अंगक में संपन्न होती है? हरित लवक में, राइबोसोम, लाइसोसोम या फिर माइटोकॉन्ड्रिया। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। और ये रहा माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर। माइटोकॉन्ड्रिया का अगर बात किया जाए तो ये दोहरी लेयर का बना होता है। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो ब्लू लाइक लिक्विड होता है इनको कहा जाता है मैट्रिक्स। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में राइबोसोम भी पाया जाता है और डीएनए भी पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है अवायवीय श्वसन करता है। यहाँ एटीपी के फॉर्म में एनर्जी स्टोर होता है। क्वेश्चन पूछा जाता है एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट याद रखिएगा। राइबोसोम जिनको power house of the cell भी कहेंगे। चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। देखिए लाइसोसोम के बारे में देखा जाए तो लाइसोसोम के अंदर में डाइजेस्टिव एंजाइम होता है जिसके फटने से खुद को ब्लास्ट कर लेता है, इसीलिए लाइसोसोम को कहा जाता है सुसाइडल बैग, यानी कि आत्मघाती की थैली। राइबोसोम जो कि एमिनो एसिड के रूप में प्रोटीन सिंथेसिस प्रोसेस से प्रोटीन का निर्माण करता है।
देखिए अगर हरित लवक देखा जाए, जिनको प्लास्टिड कहा जाता है, जो कि प्लांट सेल में पाया जाता है। हरित लवक का, का तीन प्रकार होता है, एक होता है क्रोमोप्लास्ट, एक होता है क्लोरोप्लास्ट और एक होता है ल्यूकोप्लास्ट। क्रोमोप्लास्ट अगर देखा जाए तो फूल और फल का जो कलर होता है क्रोमोप्लास्ट के कारण होता है। क्लोरोप्लास्ट के अंदर में क्लोरोफिल पाया जाता है, जिनके कारण पेड़ पौधा ग्रीन कलर का होता है। और ल्यूकोप्लास्ट देखा जाए तो ये पेड़ पौधा का मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारी छोड़ी हुई सांस में हवा में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा लगभग कितनी होती है? हमारी छोड़ी हुई जो सांस होता है, जो कि हवा में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा का लगभग कितना प्रतिशत होता है? चार परसेंट, आठ परसेंट, बारह परसेंट या फिर सोलह परसेंट। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चार परसेंट। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चार परसेंट। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्रेब चक्र में किसका संश्लेषण होता है? क्रेब साइकिल में किनका संश्लेषण होता है? पायरुविक अम्ल का, फ्यूमेरिक अम्ल का, लैक्टिक अम्ल का या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पायरुविक चक्र में, सॉरी क्रेब चक्र में पायरुविक अम्ल का संश्लेषण होता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ये पूरा का पूरा प्रोसेस है क्रेब साइकिल को करने का, ठीक है। इनको बढ़िया तरीका से नोट डाउन कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है और क्रेब साइकिल से रिलेटेड क्वेश्चंस आता ही है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पायरुविक अम्ल। अगला क्वेश्चन देखिए, अनाक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है। अनाक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? फ्यूमेरिक अम्ल, पायरुविक अम्ल, जल या फिर लैक्टिक अम्ल। तो देखिए अनाक्सी श्वसन जिसमें एडीपी से एटीपी, सॉरी एटीपी से एडीपी में कन्वर्ट होता है अनाक्सी श्वसन, और इस द्रव्यमान इसके अनुसार जब ये अनाक्सी श्वसन होता है इस कंडीशन में बहुत अधिक मात्रा में एनर्जी, ठीक है ना, का निर्माण होता है, एनर्जी। और ये जो लैक्टिक एसिड होता है ये वेस्ट प्रोडक्ट होता है। हमारे शरीर में बहुत अधिक अमाउंट में लैक्टिक एसिड जमा होने के कारण ही हमारा शरीर थक जाता है और पेन करता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लैक्टिक अम्ल। अनाक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? लैक्टिक अम्ल। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट वन, कि मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट कौन सा होता है? हम लोग जो अपशिष्ट के फॉर्म में बाहर निकालते हैं उनमें से कौन सा नाइट्रोजनीय अपशिष्ट होता है? यूरिया, अमोनिया, अमोनिया नाइट्रेट या फिर यूरिक अम्ल।
तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यूरिया। यूरिया का निर्माण हमारे शरीर के किस अंग के द्वारा होता है? तो हमारे शरीर में जो लीवर होता है इनके जरिए, ठीक है, इन्हीं को कहा जाता है यूरिया साइकिल। चलिए जैसे कि अमोनिया के बारे में बात किया जाए तो ये अधिकतर मछली जो है इनका निर्माण करता है अमोनिया। और यूरिक अम्ल अगर देखा जाए तो ये एविस यानी कि पंछी और फिर रेप्टाइल्स, ठीक है, ये दोनों यूरिक अम्ल का निर्माण करते हैं अपने अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? हृदय में, तिल्ली में, यकृत में या फिर वृक्क में? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यकृत। अगर यकृत का कार्य देखा जाए तो ये सबसे पहले यूरिया का निर्माण करता है। दूसरा बात है ये विषैला जो पदार्थ होता है इस विषैला पदार्थ को डिस्ट्रॉय करता है। नेक्स्ट, इसमें बहुत अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है, प्रोटीन का भरपूर सोर्स लीवर ही होता है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो लीवर हमारे शरीर का सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन होता है, जो कि लगभग दो से लेकर के ढाई केजी तक का होता है। और नेक्स्ट अगर देखा जाए इनकी खूबी तो लीवर सबसे ज़्यादा रीजनरेशन का पावर होता है लीवर में, मतलब कि पुनरुद्भवन करने की क्षमता सबसे ज़्यादा लीवर में होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, रक्त की अशुद्धियाँ किस अंग में जाकर छनती है? रक्त की अशुद्धियाँ किस अंग में जाकर छनती है? तो फेफड़ों में, हृदय में, यकृत में या फिर वृक्क में। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वृक्क यानी कि किडनी में। किडनी का अगर आकृति देखा जाए तो ये बीम शेप का होता है, जो कि हमारे शरीर में दो होता है। लगभग चार मिनट में हमारे ब्लड का यानी कि हमारे शरीर में जो ब्लड होता है साढ़े पाँच लीटर ब्लड चार मिनट में फिल्टर करता है। अगर किडनी के बारे में देखा जाए तो किडनी का जो छोटा इकाई होता है, स्मॉलेस्ट यूनिट, इनको नेफ्रॉन कहा जाता है। यानी कि जो किडनी में जो मेन वर्क होता है वो नेफ्रॉन में ही होता है, जो कि ब्लड से जितने भी नाइट्रोजेनियस पदार्थ, जितने भी टॉक्सिक मटेरियल्स, लैक्टिक एसिड, इन सब को छान करके और मूत्र में कन्वर्ट करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव मूत्र का पीला रंग किनके कारण होता है? यूरोक्रोम, बाइल, कोलेस्ट्रॉल या फिर रुधिर के कारण। तो देखिए हमारे मूत्र में पाया जाता है यूरोक्रोम नाम का पिगमेंट, ठीक है, मानव मूत्र में पाया जाता है यूरोक्रोम नाम का पिगमेंट, जिनके कारण यूरिन का जो कलर होता है पीला कलर, ठीक है, यूरोक्रोम के कारण। अगला क्वेश्चन देखिए।
कि नेफ्रॉन किससे संबंधित है? यकृत, अमाशय, वृक्क या फिर हृदय। तो अभी जस्ट इसको क्लियर किए थे कि नेफ्रॉन जो है वो किडनी का छोटी इकाई है। क्लियर है। और नेफ्रॉन में पाया जाता है ग्लोमेरुलस, इन्हीं ग्लोमेरुलस में ही फिल्टर होता है जो कि ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है। जितने भी टॉक्सिक मटेरियल्स होता है इन सबको फिल्टर करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, कृत्रिम गुर्दा यानी कि जो आर्टिफिशियल किडनी होता है निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? आर्टिफिशियल किडनी किस सिद्धांत पर कार्य करता है? परासरण, सक्रिय परिवहन, विसरण या फिर डायलिसिस। तो अगर देखा जाए कृत्रिम गुर्दा ये आपका डायलिसिस प्रोसेस से कार्य करता है। डायलिसिस, डायलिसिस उस विधि को कहा जाता है जब किसी भी मानव शरीर का किडनी अगर प्राकृतिक किडनी अगर डैमेज हो जाए तो बाहर से जो मशीन द्वारा ब्लड का फिल्टर करवाया जाता है उस प्रोसेस को डायलिसिस कहलाता है। तो जो कृत्रिम गुर्दा होता है ये डायलिसिस सिद्धांत पर ही कार्य करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? रक्त में, मूत्र में, वृक्क में या फिर हृदय में। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यूरिया यानी कि मूत्र में। ठीक है, सबसे ज़्यादा यूरिया किसमें पाया जाता है? मूत्र में। अगला क्वेश्चन देखिए कि अपोहन का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए किया जाता है? अपोहन का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए किया जाता है? फेफड़ा, यकृत, हृदय या फिर वृक्क। तो देखिए जो डायलिसिस करवाया जाता है जब किडनी वर्क ना करे, ठीक है, किसी भी बॉडी का किडनी अगर डैमेज हो जाता है तो एक्सटर्नल जो है मशीन का हेल्प लेता है ब्लड को फिल्टर करने के लिए, जिनको कहा जाता है अपोहन। तो ये किन की क्रिया को पूरा करता है? तो वृक्क की क्रिया को पूरा करता है। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं निषेचन क्या होता है। तो स्पर्म और ओवम जब आपस में फ्यूज करता है तो इस प्रोसेस को कहलाता है निषेचन। और ये निषेचन क्रिया जो होता है वो फीमेल बॉडी के फैलोपियन ट्यूब में होता है। क्लियर है, फैलोपियन ट्यूब यानी कि अंडवाहिनी में। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? एक्स किरणों का, अल्ट्रावायलेट किरणों का, गामा किरणें या फिर अल्ट्रासाउंड। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है अल्ट्रासाउंड। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, अल्ट्रासाउंड। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्त्रियों की नसबंदी को कहा जाता है। स्त्रियों की नसबंदी को क्या कहेंगे? वैसेक्टोमी, साइकेडेमी, ट्यूबेक्टोमी या फिर न्यूरेटोमी। तो बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए स्त्रियों के जो नसबंदी होता है यानी कि जो फैलोपियन ट्यूब को कट करके उनको क्या किया जाता है, मोड़ दिया जाता है। ठीक है, मान लिया जाए कि ये फैलोपियन ट्यूब है तो इसको क्या किया जाता है, यहाँ पे कट लगाया जाता है और फिर इनको रस्सी से बांध दिया जाता है। ठीक है, इस प्रोसेस को बोला जाता है ट्यूबेक्टोमी। याद रखिएगा ट्यूबेक्टोमी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भ्रूण के विकास के लिए निम्नलिखित में किस अंग के द्वारा खाद्य की पूर्ति की जाती है? भ्रूण के विकास के लिए देखिए भ्रूण क्या होता है, तो फर्टिलाइजेशन के बाद जो ओवम होता है वो सिंगल सेल से मल्टीपल सेल में कन्वर्ट होता है और मल्टीपल सेल में कन्वर्ट होने के बाद ही वो भ्रूण का निर्माण करता है। क्लियर है? तो क्वेश्चन है, भ्रूण के विकास के लिए निम्नलिखित में से किस अंग के द्वारा खाद्य की पूर्ति की जाती है, इनको भोजन पहुंचाया जाता है? गर्भाशय, अंडाशय, अपरा पोषिका या फिर बीजान बीजांडसन। तो किनके द्वारा भोजन को पहुंचाया जाता है? तो देखिए बीजांडसन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुष की नसबंदी को क्या कहते हैं? वैसेक्टोमी, साइकेडेमी, न्यूरेटोमी या फिर ट्यूबेक्टोमी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वैसेक्टोमी। देखिए ट्यूबेक्टोमी होता है फीमेल बॉडी के फेलोपियन ट्यूब को यानी फीमेल बॉडी के नसबंदी को कहा जाता है। वैसेक्टोमी कहेंगे पुरुषों के नसबंदी को। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक ग्रंथि नहीं है? देखिए ग्रंथि कहा जाता है जिनसे हार्मोन का निर्माण होता है, और हार्मोन क्या होता है? एक प्रकार का पिगमेंट जो कि हमारे शरीर का हर एक अंग को एक्टिव करता है, उनको कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट करता है। तो इनमें से कौन एक ग्रंथि नहीं है? थायराइड, अग्नाशय, यकृत या फिर जठर। तो देखिए जो जठर है एक प्रकार का, ये कोई ग्रंथि नहीं होता है क्योंकि ये जूस का निर्माण करता है जो अधिकतर प्रोटीन का पाचन करने में मदद करता है। ठीक है, तो जठर कोई ग्रंथि नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर एच फैक्टर का नाम किससे संबंधित है? आर एच फैक्टर, देखिए जैसे कि हम लोग जानते हैं कि हमारा जो ब्लड होता है वो लगभग चार प्रकार का होता है, ए, बी, ए बी और जीरो, जिनको ओ ग्रुप कहा गया है। जब से आर एच फैक्टर का निर्माण हुआ तब से इसमें माइनस और प्लस भी होना स्टार्ट हो गया, जैसे कि A positive, A negative, B positive, B negative. इस प्रकार से अगर ब्लड का टाइप्स देखा जाए तो पूरा का पूरा आठ प्रकार का है। तो ये आर एच फैक्टर कहाँ से आया? आर एच फैक्टर जो है वो एक प्रकार का रेसिस नाम का मंकी से लिया गया था। क्लियर है? तो बंदर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि मस्तिष्क के किस भाग में भूख लगने व भोजन से तृप्ति की अनुभूति कराने का केंद्र स्थित है? यानी कि अभी भूख लगा है या फिर पेट भर गया है या प्यास लगा है, अभी पानी पीना है या डर लग रहा है, इन इन सब चीज़ों का भूख, प्यास और डर का अनुभूति किनके द्वारा होता है? मस्तिष्क गोलार्ध में, हाइपोथैलेमस के द्वारा, अनुमस्तिष्क के द्वारा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए हमारे ब्रेन में पाया जाता है एक ग्लैंड जिसका नाम है हाइपोथैलेमस ग्लैंड, जिसको हेड मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है, क्योंकि ये पिट्यूटरी यानी कि मास्टर ग्लैंड को कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट करता है। तो जो हाइपोथैलेमस ग्रंथि के प्रेजेंट में ही हमें भूख, नींद और प्यास लगता है और डर भी लगता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हाइपोथैलेमस। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र है। बुद्धि का केंद्र किनको कहेंगे? सेरेब्रम, मेडुला ऑब्लोंगाटा, सेरेब्रम या फिर इनमें से कोई नहीं। सेरे सेरेबेलम या फिर सेरेब्रम या फिर मेडुला ऑब्लोंगाटा, क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सेरेब्रम। क्लियर है? सेरेब्रम जिनको बुद्धि का केंद्र भी कहा जाता है, याद रखिएगा सेरेब्रम। क्लियर है? सेरिबेलम जो होता है जिनको अनुमस्तिष्क कहा जाता है, और सेरेब्रम जो होता है वो आपका आ, आ, फोर ब्रेन मोटर है ना, ये पूरा का पूरा भाग जो होता है ना, सेंसरी कॉर्टेक्स वगैरह, ये पूरा का पूरा सेरेब्रम का ही पार्ट्स है, जिसको बुद्धि का केंद्र कहा जाता है। और अगर बोला जाता है कि परमानेंट जो मेमोरी होता है वो होता है आपका सेरिबेलम। मेडुला ऑब्लोंगाटा जो होता है इन इनको कहा जाता है लिंक, जो कि जितने भी एक्सटर्नल सोर्स होता है हमारे इन्वायरमेंट का या फिर हमारे बॉडी का, इन सब जो मैसेज होता है इन सब मैसेज को सेरिब्रम में या सेरिबेलम में पहुंचाने का काम मेडुला ऑब्लोंगाटा का ही होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेरिब्रम किससे संबंधित है? यकृत से, नाड़ी से, हृदय या फिर मस्तिष्क। तो देखिए सेरिब्रम हो गया, सेरिबेलम हो गया या फिर पोन्स मेडुला हुआ, ये तीनों के तीनों हमारे मस्तिष्क से रिलेटेड करता है। आप लोग कमेंट कीजिएगा कि ह्यूमन हार्ट का जो चैम्बर होता है कितने भागों में पाया जाता है, ह्यूमन हार्ट में कितने चैम्बर पाए जाते हैं। तो देखिए ह्यूमन हार्ट में चार चैम्बर पाए जाते हैं, दो अलिंद होता है, दो निलय होता है। यकृत के बारे में अगर देखा जाए तो ये जो कि यूरिया का निर्माण करता है। नाड़ी, नाड़ी जो होता है एक प्रकार का नस होता है, ठीक है, जो कि आर्टरी और वेंस से बना होता है। नेक्स्ट देखिए कि मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? मस्तिष्क का का आ, मध्य मस्तिष्क, प्रमस्तिष्क या फिर अनुमस्तिष्क। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्रमस्तिष्क। प्रमस्तिष्क जिसको फोर ब्रेन कहा जाता है, जो कि हमारे मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है, ठीक है। और अनुमस्तिष्क हो गया सेरिबेलम को कहा जाता है, जो कि सबसे छोटा भाग होता है। और पोन्स मेडुला जो कि एक प्रकार से कड़ी है, लिंक। अगला क्वेश्चन देखिए कि मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजना शक्ति होता है, यानी कि रीजनरेशन करने के पावर सबसे कम हमारे शरीर की किन कोशिकाओं में होता है? तो मस्तिष्क की कोशिकाओं में, अस्थि कोशिकाओं में, यकृत कोशिकाओं में, पेशी कोशिकाओं में। तो सबसे कम देखा जाए तो मस्तिष्क की कोशिकाओं में पाया जाता है, क्योंकि हमारा पूरा ब्रेन फैट से और न्यूरॉन सेल से मिलकर के बना होता है, ठीक है। और न्यूरॉन सेल जिसमें रीजनरेशन करने का पावर सबसे कम होता है। और सबसे ज़्यादा देखा जाए तो हमारा शरीर का यकृत जो हेपेटिक कोशिकाओं से मिलकर के बना हुआ है, सबसे ज़्यादा रीजनरेशन करने का पावर यकृत का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि रक्त समूह का खोजकर्ता कौन है? लेड स्टेनर ने, ल्यूवेनहोक या फिर वी एनर ने या लिवाइन। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लेड स्टीनर। क्लियर है, लेड स्टीनर जो कि रक्त का या रक्त समूह का खोजकर्ता कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि किस रुधिर वर्ग में दोनों एंटीबॉडी पाया जाता है? दोनों एंटीबॉडी, तो ए बी, ए बी या फिर ओ। आप लोग कमेंट कीजिएगा ए, ए बी, बी या फिर ओ, किनमें दोनों एंटीबॉडी पाया जाता है। तो देखिए जो ओ टाइप का ब्लड ग्रुप होता है इसमें दोनों एंटीबॉडी पाया जाता है। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रुधिर वर्ग में एंटीबॉडी नहीं पाई जाती है? एंटीबॉडी उसमें नहीं पाया जाता है। ए, बी, ए बी या फिर ओ, इसमें एंटीबॉडी नहीं पाया जाता है। तो देखिए जो ब्लड ग्रुप ए बी होता है इसमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाया जाता है। याद रखिएगा, ब्लड ग्रुप ए बी में कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन, किस रुधिर वर्ग में कोई एंटीजन नहीं पाया जाता है? देखिए antibody A B blood group में नहीं पाया जाता है, लेकिन यहाँ क्वेश्चन है एंटीजन किस में नहीं पाया जाता है? ए बी, ए बी या फिर ओ। तो देखिए एंटीजन देखा जाए तो ओ में, ओ में कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता है और ए बी में कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाया जाता है। इस चीज़ को याद रखिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.